तन्वी स्वाती को चुप कराते हुए कहती है तुम क्यों रो रहे हो बताओ स्वाती एसे मत रो बताओ क्या बात है तन्वी के इतना समझाने पर भी स्वाती कुछ नहीं समझती वो अभी भी रोती जा रही थी तन्वी स्वाती के आशू पोचते हुए कहती है बताओ स्वात स्वाती, क्या बात है, तुम्हें ये शादी पसंट हो है न। मैं किसी और से तो प्यार नहीं करती। स्वाती, सिस्कियां लेती हुए तनवी से कहती है। वो बात यह दीदी की। स्वाती बोलते-बोलते रुख जाती है। हाँ बोलो स्वाती, ढरो मत, मैं हूँ ना तुम्हारे पास, खुल कर बोलो, क्या बोलना चाहती हूँ? स्वाती धीरे से कहती है, ओ तन्वी धीदी, मैंना किसी से प्पया? स्वाती अपनी बात पूरी करती, उससे पहले ही उस कमरे में आईशा आ जाती है, आईशा को कमरे के अंदर आता हुआ देखकर स्वाती चुप हो जाती है, आईशा स्वाती की आँखों में आसु देखकर हैरान हो जाती है, और मन ही मन सोचने लगती है, ये स्वाती क्यों रो कि आईशा तनमी को ताने देना शाल करती है सवाति उसे रुपती हूं जाते हैं भces कुछ भोड़े से मा, आप भी न, अपनी आप ही कुछ भी समझ लेती हैं, आप ही बताइए, आप लोगों को छोड़ का जाऊंगी तो रोंगी नहीं, तो फिर और क्या करूंगी मैं बला, कौन लड़की उसकी शादी की दिन नहीं रोती है? ये बात सुनकर आईशा का उसा शांत हो जाता है, और वो नॉमल होते हुए स्वादीज कहती है, बेटा मैं समझती हूँ इस बात को, आखिर मैं भी तेरी मा होने से पहले एक लड़की ही थी, एक लड़की को सिर्फ एक लड़की ही समझ सकती है, समझी? अर तुझे पता है न बेटिया पराया धन होती है, एक न एक दिन तो उसे अपना घर छोड़का जाना ही पड़ेगा, यही विदी का विधान है, पर माँ बेटियों को ही क्यों अपना घर छोड़का जाना पड़ता है, बेटों को यू नहीं? आईशा स्वाती को समझाती हूँ कहती है, क्यूंकि लड़कों को भगवान ने ऐसा नहीं बनाया होता है, कि वो किसी के घर में जाकर उसका घर बसा सकी, समझी? वो पैसे कमाकर मकान तो बना सकते है, पर उस मकान को घर सिर्फ एक लड़की ही बना सकती है, समझी? आईशा समझ गई, चल अब जादा बातें मत कर, अच शादिया तेरी जल्दी से तयार हो जा, लड़के वाले कभी भी आती होंगे? आईशा तन्वी की दरब देखते होंगे कहती है, और तन्वी, तुम यहाँ पर क्या कर रही हूँ? तन्वी आईशा के सवाल का जवाब देते होंगे कहती है, वो मैं स्वाती को तयार करने आई थी, आईशा तन्वी पर उस्सा होते होंगे कहती है, कोई जरुवत नहीं है मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम मेरी बीटी के पास भी मत बटगना मैं तुम्हारी परचाई भी अपनी बीटी पर नहीं पढ़ने देना चाहती, समझी तुम आईशा अपनी बात को आगे जारी रखते हो कहती है चलो तुम नीचे चलो, मैं अणन्या को भेजते हूं साथी हो तैयार करने के लिए मैं नी चाहती कि तुम मेरी बीटी हो तैयार करो जैसे आईशा यह बात कहती है तन्वी को याद आता है कि जिस काम के लिए वो आई थी भो तो उसनी किया ही नहीं था स्वाती के हाथ में उसकी रक्षा करने के लिए काला धागा तो बाधा ही नहीं था तन्वी आईशा से रिक्वेस्ट करते हुए कहती है चाची जी आज के दिन तो मुझे पर हुस्सा मत कीजी पीती बातों को आज के लिए भूला दीजी और प्लीज मुझे स्वाती को तयार करने दीजे वैसे भी अनन्या नीचे प्यूश के साथ बिजी है चाचा जी ने उन दोनों को खाने का इंदिजाम देखने के लिए कहा है आईशा तन्वी को घूसते हुए उससे के साथ कहती है मैंने कहा ना कि तुम मेरी बेटी को तयार नहीं कर सकती तो नहीं कर सकती समझी तुम यही मेरा आखरी फैसला है अगर अनन्या नीचे काम में बिजी है तो फिर में किसी और को भेज़ दूंगी दुनिया में इकलोती तुम ही नहीं हो जिसे दुलन को तयार करना आता हो समझी तुम तन्वी आईशा को पलटका कोई जबाब नहीं देती बस उदासी के साथ अपना सर नीचे कर लीती है स्वाती आईशा को समझाती हुए कहती है मा आप फिर से तन्वी दीदी पहुस्सा करने लगे वो तो मनाई कर रही थी कि वो मुझे तयार नहीं कर सकती जब से वो महनी वाला कांड हुआ था मैं इने मना कर लाई हूँ और आप इनहीं पहुस्सा हो रही है स्वाती आईशा को मनाते हुए कहती है प्लीज मा मान जाईए और तन्वी दीदी को मेरा मिक अप करने दीजे न आपको पता है जब पिछली बारी यहां पर आई थी न तब ही मैंने इनसे कहा था कि मेरी शादी में यही मेरा मिक अप करेंगी और आप वादा तोड़ने के लिए कह रहे है प्लीज मा आज तो मेरी शादी है आज की दिम तो मेरी खुशीयों के लिए मेरी बात मान लीजी आईसा स्वाती ही बात समझ जाती है और स्वाती के सर पर लाट से हाथ फेरती है अगर तू कहती है तो ठीक है जल्दी तैयार हो जाना, देर नहीं होनी चाहिए सुना है संधी जी वक्त के बहुत पाबंध है और महूत नौ बजे का है अभी छे बज रहे हैं हाँ मा में तयार हो जाओंगी आप फिक्र मत कीजी आईशा उसकमरी से चली जाती है आईशा की जाती ही तन्वी उसकमरी का तरवाजा लगा देती है आज जाने बाद स्वाती उदासी के साथ तन्वी से कहती है तन्वी दिदी, आप मा की बात के बुरामत मानिएगा उनकी तरफ से मैं आप से माफी मांगती हूँ आप तो जानती हैं मा को, उनकी जुबान ऐसे ही है, कडवी पर दिलगी बहुत साफ है, वो तो आप देखी रही हैं कि घर में क्या हो रहा है आजकल इसलिए थोड़ा परिशान रहती हैं तो कड़वा बोल देती है तन्वी स्वाती हूँ समझाती हूँ कहती है स्वाती तुम्हें मुझसे माफी मांगने कोई जरुवत नहीं है मुझे पता है, चाची जी दिल की बहुत अच्छी है और मैं बुरा क्यों मानूंगे भला, चाची जी की बातों का हम उसी पर उस्सा होते हैं जो अपने होते हैं पर आयों पर भला कोई उस्सा करता है क्या और अब ये सब छोड़ो, वक्त वैसे भी गुजरता जा रहा है हमें ज्यादा वक्त बरबाद ना करते हुए सारा ध्यान तुम्हारे मेकप पर लगाना चाहिए देखना, आज की रात मैं तुम्हें ऐसा तयार करूँगी कि हर कोई तुम्हें देखता रह जाएगा इतना कहकर स्वाती तन्वी को तयार करने लग जाती है कुछी घंटों में तन्वी स्वाती को तयार करती थी तन्वी स्वाती की आँखों में आइलाइनर लगा रही थी और स्वाती की आखे बंद थी आइलाइनर लगाने के बाद तन्वी स्वाती से कहती है स्वाती अब तुम अपनी आखें खूल सकती हो स्वाति धीरे से अपनी आखे खुलती है और जब वह आयने में अपना चेहरा देखती है तो बस देखती रह जाती है स्वाति दुल्हन के ट्रेस में बहुत सिंदर लग रही थी उसने लाल जोडा पहना हुआ था और कानों में छोटे-छोटे सोने के छुंके पहने हुए थी। उसने बालों में मोगरे के फूलों का गज्रा लगाया हुआ था। स्वाती हुश होते हुए कहती है। तन्वी दीदी मुझे तो यगीनी ने हो दा कि यह मैं हूँ। मैं तो खुद अपने आपको नहीं पहचान पारे हूँ। पता नहीं घर में कोई मुझे पहचान पाई गया नहीं। इतना कहकर स्वाती मनी मन हसने लग जाती है। तन्वी कि अपने आपको आइने में निहारने के बाद स्वाती तन्वी को देखती है तो अच्छानक उसका शिएरा उतर जाता है स्वाती को युँ अच्छानक उदास होता हुई देखकर तन्वी हैरानी के साथ आजार हुएा समधी के सूं के सवाल का जवाब देती हुग्तिती ते कि तो मुझे बौट पसंद आया योगो dipping structure खुशी नहीं है नहीं स्वाथी यसी कोई बात नहीं है मुझे तुम्हारी शादी से खुशी नहीं बलकि बहुत खुशी है और वैसे भी मेरे तैयार होने या ना होने से क्या फर्क पड़ता है स्वाथी जट से तन्वी की बात का जवाब देते हो कहती है फर्क पड़ता है आखिर आप मेरी बावी हो। स्वाती की बात सुनका तन्वी हिरान हो जाती है और मनी मन सोचने लग जाती है कि स्वाती को कैसे पता कि रुद्र ने और उसने शादी कर लिये। तन्वी हिरानी के साथ स्वाती से पूछती है। स्वाथी तुम्हें कैसे बता कि मैंने वो रुद्र ने शादी कर लिए स्वाथी तन्वी के आखों में दिखते हुए कहती है आपको क्या लगता है भाभी अगर आप मुझे नहीं बताओगी तो मुझे पतानी चलेगा क्या स्वाथी यह मेरे सवाल का जवाब नहीं है मैंने तुमसे पूछा कुछ वा रहा और तुम मुझे बता कुछ और रही हो बता तुम्हें कैसे पता कि मैंने वो रुद्र ने शादी कर लिए मैं जानना चाहती हूं स्वाथी अपनी नजरें चुराते हुए कहती है वह भाभी मुझे तो उसी दिन पता चल गया था जिस दिन आप और भाईया इस घर में आये थे तन्वी हराने की साथ कहती है क्या स्वाथी अपनी बात को आगे जाले रखते हूं कहती है हाँ भाभी जब उस दिन मैं आपके लिए कर्म पानी लेने गई थी न तो वापा साथे वक्त मैंने आपके और अनन्या दीदी की बीच की सारी बाते उन ले थी तन्वी धीरे से सवाथी से पूछती है यह बात तुमने चाची जी को तो नहीं बताई नहीं भाभी यह बात मैंने घर में किसी को नहीं बताई आप टेंशन मत लिजे आपने मेरी एक बात नहीं मानी तो सब को बता दूंगी तन्वी हराने की साथ और मैं अपने भाइया भावी के साथ एक बहुत सुंदर फोटो की चुआना चाहती हूँ अब जल्दीर जाई हो तैयार होकर आईए तन्वी स्वाती की बात से अग्री होती हो कहती है हाँ बाबा हाँ जा रही हूँ पर उससे पहले तुम अपनी आखें बंद करो स्वाती हर के सवाल का जवाब देती हूँ कहती है भावी मुझे आप पर अपने आप से भी ज्यादा भरुसा है इतना क्यकर स्वाती अपनी आखें बंद कर लेती है तन्वी का परस वहीं पर रखा हुआ था तन्वी जठ से अपने परस में से काला धागा निकालती है और उसमें स्वाती धीरेज अपनी आखे खोल लेती है और वो कहती है यह क्या है भाबी तन्वी स्वाती के सवाल का जवाब देती हूए कहती है यह तुम्हारा सुरक्षा कवच है लोगों की बुरी नजरों से बचने के लिए आज शादी है न तुम्हारी तो बहुत सारे लोग नजर यकान लागा दींगी तुम्हें के लिए बान्धा सुआईस धागा भू खोलते हों आप यह वी झान की तरह का पूरी है वहां को भूट सीथे काम करीअ करती है नहीं स्वाथी ये धागा खुलना मत तुम्हें मेरी कसम मुझे पता है तुम्हें ताभीज वाभीज पहनना पसंद नहीं है पर प्लीज मेरे लिए पहन लो तुम पहनने नहीं देती तभी तो तुम्हारी आखे बंद करवाई थी अच्छा आप कहती हैं तो पहन लेती हुँ भाभी सिर्फ वो सिर्फ आपके लिए स्वाथी अपने हाथ में वो काला धागा देखी रही थी कि तभी तन्वी देखती है कि स्वाथी के हाथ में सिर्फ काला धागा ही बना हुआ है अभी तक उसने चूड़ियां नहीं पहनी हुई थी तन्वी लाल चूड़ियों का डबा उठाती हुए कहती है अरे स्वाती तुम्हें चूड़ियां पहनाना तुम्हें भूली गई स्वाथी वो चूड़ियों का डबा तन्वी हाथों में से लेते हुई नीचे रखते हुए कहती है भावी ये चूड़ियां आपना मुझे दे दीजे इन्हें मैं खुद अपने हाथों से पहन सकती हूँ आप जाकर तयार हो जाएए समझें आप हाँ बाबा हाँ जा रही हूँ मेरी ननद इतना कहेंकर तन्वी उस कमरे से बाहर चली जाती है कुछ देर के बाद शादी के सारी तयारियां हो चुकी थी रुद्र का घर रोशनी से जगमगा रहा था रुद्र, पियोश और समीर रुद्र के कमरी में शादी के लिए तयार हो रहे थे सबसे पहले अरजुन तयार हो चुका था और वो बिस्तर पर बैठ कर उन तीनों के तयार होने का इंदिजार कर रहा था अरजुन चुड़ते हुए कहता है यार और कितना वक्त लगेगा तुम दिनों को पियोश अरजुन के सवाल का जवाब देते हुए कहता है बस पांच मिनिट यार अरजुन पियोश से कहता है यार जब से पांच मिनिट पांच मिनिट कर रहा है कब होंगे तुमारे पांच मिनिट समीर अर्जुन की बाद का जवाब देते हो कहता है पांच मिनिट बाद समीर के बाद सुनकर रुद्र अप्यूश हसने लग जाते हैं समीर आइने में कंगी करते हो कहता है यार कुछ भी बोलो वापस बलमा डोला आकर पुरानी यादे ताजा हो गई अर्जुन भी समीर का सा यार वो तो है याद है पहली बार जब यहां रुद्र की शादी में आए थे तो उस दिन भी इसी कमरे में इस तरह तयार हो रहे थे हम सब्सक्राइब अर्जुन के बाद सुनका प्यूश कहता है हाँ और जब दूसरी बार भी यहां पर आए थे तो तब भी शादी थी तन्वीगी प्यूश ने इतना कहा ही था कि तब भी अच्छानक लाइट चली जाती है और चारों तरफ अनेहरा बिखर जाता है समीर हरानी के साथ कहता है यहारिया लाइट को क्या हो गया अलजुन समीर के सवाल का जभाब देते हूं कहता है पता नहीं ।ुने विल ने बने बराता गया जो लाइट वालोने लाइट काड़ ऑस दी वोटिए ते कैसी बाते कर रहा है तू बढ़ा हैँ हमने बिल और in fact अगर लाइट चली भी प्यूश डरते हों कहता है जब पहली बार हम यहाँ पर आई थे तो ऐसे लाइट गई थी और मंड़ब में से और ही घायब हो गई थी और जब दूसरी बार आई थे तो स्टेश पर से लाइट जाते ही तन्वी घायब हो गई थी और आज तीसरी बार हम यहाँ पर हैं वो भी शादी में ही कहीं इस बार सुआती ना प्यूश बूलते बूलते रुख जाता है और अचानक से कमरे में खामोशी च्छालाती है अब रुको यार सब्सक्राइब नहीं किया भी आपने वीडियो लाइक ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब करो यार क्या कर रहे हो